अफिकल दोस्तों जिसको जो कहना है कहने दो आपका क्या जात है समय-समय की बात है वक्त तो सभी का आता है तो बिल्कुल इस वार आपका वक्त आया है आपको एक vacancy आपके नाम करनी है अन्ट टक लड़ेंगे साथ लड़ेंगे और एक वेकेंसी अपने नाम करेंगे तो बिल्कुल देखें दोस्तों यहां पर हम लोग 2019 ठीक है 2019 को जो के 22 ठीक है 2019 में जो आपका इसे से जी डीका जो एक्जाम हुआ था उसी का जो मैंस का को उसको करेंगे और आपको दिखाएंगे कैसे आप 25 आट अफ 25 ला सकते हो बिल्कुल हर एक मार्ग आपके लिए कभी जादे इंपोर्टर रोल प्ले करता है मेर तक पहुंचने के लिए तो आपको सिखाऊंगे कैस आपने से 2,5 आविट से 25 आप ला सकते तो तो बिल्कुल जो आपको 22 22 19 जो पेपर था उसी को यहांपर सॉल करेंगे मैस के पेपर करेंगे और मैं आपको सिर्फ questions को solve करना ही नहीं सिखाऊंगा, सबसे shortest way, जो आपका सबसे shortest way होता है, वह ही आपको दिखाऊंगा, उसी से आपको solve करना भी सिखाऊंगा, तो चलिए, direct पहुस्ते questions पे, यह पर पहला question, 51 number question, चुकि मैं यह अब मैस करा आ रहा हूं, तो 51 number, 51 से आपका start white question, देखे, पहला question है, बोले कि दो ट्रेन, वीप्रीद दिशा में, 40 km पर दिखंटा और 50 km पर दिखंटा की गती से क्या कर रहा है, अलग-अलग अस्थानों से 360 km की दूरी से आ रही है, कितने घंटी बाद दोनों ट्रेन एक दूसरे से मिलेंगी, बहुत ही आसान, बहुत time होता है, चुकि यहाँ इखुए और time निकालने के लिए आ, कि एक दुसरे से कितने समय में, क्या होगी, मिलेगी, आपसे पूचा यहाँ पर तो time scale को पता है, time scale क्या हो जाता है, time cycle हो जाता है distance by speed, ठीक है, तो देखें, distance तो आपको कितना दिया हा था, 360, 2060 अब पर सिखने का चीज यह कोई जाएगा तो यहां पर शिखने का चीज है देखें 2 ट्रेन एक 40 किलोमेटर परतिहंटा 15 किलोमेटर परतिहंटा की स्पीड से घुत तो जब भी दो ट्रेन इस तरह से opposite direction से आए तो हमेसा वहां पर हमलों क्या करते है speed को आपस में जोर कर लिखते हैं ठीक है जिसको हम relative speed का concept भी बोलते हैं तो 40 km परती घंटा 50 km परती घंटा यानि कितना हो गया 90 km परती घंटा की speed से क्या होगा वो दोनों एक दूसर की तरफ आएगा तो देखे distance आपका 360 हो गया speed कितना हो गया 90 km परती घंटा तो बस अब इसको कर टेज़े जिरो से जिरो कहा है चार बार में ठीक है यानि कि टाइम आपके कितना आगया है 18 रुपए में 2 कलम तता 45 रुपए में 5 कलम बेज देता है चुकि उसने पांच कलम ही खरदा तीन कलम और दो कलम पांच कलम खरदा तो आप से पूचे कि लाब या हानी परतिसत बताइए लिए अपको पास एक तो कोश्ट प्राइस होना पड़ेगा फिर सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं तो थी कोश्ट प्रैस बहुत आसा ने प्राइस कितना हो जाए पांच कलम तो थीन क 201 रुपए में पांच कलम तो फ्रीच कितने हो जाएगा तो पहले 24 रुप और 58 रुपए तो 24 रुथाच कितना हो गया बताएए लिए फिर ृभान प्राइ क्र का profit हो गया अब profit % निकालने के लिए क्रते जो भी आपका profit प्रॉफित में हम cost price नीचे लिखेंगे ठीक है यह आपको profit तीं रुपय और cost price अपका कितना रुपय और गुना में 100 लगा देंगे अब इसको काट लिजे कितने बाद में कटेंगा यह दिखेंगे 3 से कटेंगा कार्टना नहीं है यह वाला ओप्शन को अगर देखेंगा आप दी नंबर साथ साथ ए उन्चास और एक पचास पता साथ यानि की दी नंबर ऑप्शन का बिल्कुल राइट हो जाएगा ठीक है साथ अगर पचास को काई नहीं के तो साथ पूर्णांत एक बिट्टा साथ आप आप तीन के अनुपात में दूद और पानी है अब क्या बोले कि कि जब इस मित्सरं में 5ल पानी डाला जाता तोНеल और पानी का अमपात च्छ बंदा में न्यथ्षम में 7 तो मित्कि निल जचman है बहुत यह असान बहुत ज़्या जद़ है अशनं है एक मित्रं पर 3 में चा है एक पार्फ बने का ने अनुपात क्या बंद रहे तो दित्ubby इल्स कार्या जएकतव कितना जाएंगे गृति ठीपन चीछ अगयर सबक्राइट मिल्टिप्लाई कि जिक्ट एक 10 एक ईपैटि तो इधर आ जाएगा तो घर जाएँ नहीं हो जाएगा 10 x तो दीख दस से 30 करते हैं कितना है थीन बार में एक्स का वैलु कितना है आपका तीन x का वैलु कितना ये तीन आप से क्या पूछा कि दूद की मातरा बताएए तो दूद का मातर थी थी था तो 4 गूना 4 एक्सा और एक्स का वैलो तो 3 है यानि 4 इंटू 3 4 इंटू 3 कितना हो जागा है 12 दिखे किस अप्सन में बी नमर उप्सन आपका बिल्कुल कड़े कांसर है यह पर हो जाएगा ठीक है समझ माँ है चली बढ़ते आगे देखे अगला कुछन क्या बोल रहे है अगला कुछन बोल रहे है कि वार्सिक ठीक है क्या बोल रहे है कि वार्सिक आधार पर चक्रवीधी जो चक्रवीधी दो साल के लिए 3 पर तीज़ी वर्स की दर से 6,000 रुपे पर चक्रवीधी ब्याज क्या होगा आपको पता निया दिखे जो ट्रेडिशनल मैटर यह उसको लगाना भूल जाएगे मैं इस तरह से जोड़ लीजिए तो कितना हो जागा एक सो तीन बट्टा सो यह होगा आपका होल वैल्यू इसका काम क्या है आप देखते रहे इसका काम एक बर में आप कहांसर आएगा अब चुक्कि आपको क्या बोलाए कि छे अजाब रुपे है इसका चक्रवीधी ब्याज चक्रवीधी ब्याज निकाले के लिए क्या करेंगे पहले तो अपको अमाउंट आएगा अमाउंट समय घटा देंगे तो आपका ब्याज आपको मिल जाएगा तो अमाउंट कैसे हो जाएगा तो देखे 6,000 रुपे है आपका लिख लीजिए गुना ठीक है अब देखिए यह आपका यह जो होल बैलु है ना यही होल बैलु आपको क्या दो साल तक लगेगा किसके उपर 6,000 रुपे के उपर तो गुना में लिखिए 103 बटा 100 गुना 103 बटा 100 चुकि दो साल के लिए लग रहा था इसने दो बड़ मैंने गुना किया अब इसको सॉल्प कर लीजिए तो दीके जैसे सॉल्प करेंगे तो यहां पर 2,0 सी यह 2,0 कैंसल यह अपका 1,0 सी 1,0 इदर कैंसल आगे इसको जैसे गुना करेंगे तो गुना कर लीजिए कितना आ जाएगा इसका तो दीके 103 गुना 103 तो आपका हो जाएगा 10609 ठीक है अब गुना 6 बाकी है और बटा में यहां पर 10 अपका बाकी है तो फॉर्दर जैसे इसको आप सॉल्प करेंगे ठीक है सॉल्प करके बिल्कुर यह 6,000 रुपे क्यों क्या करीजिए घटा लीजिए आपका आंसर आ गया चले मैं ही कर देता हो पूरा का पूरा यहां पर ठीक है तो 6 से गुना कीजिए 6,9 कितना क्या सकता है डिखाएंगे तो आएक कररेंगे आपसे क्या करना है आपकोथे 6,000 घटाना भीए यह तो आपको निकालने किया बॉलाँ चक्रवेध करेंगी ब्याच से क्या करेंगे यह स्ञेंगे जो आपका अम्-वाउंवी क्या साथिए अगर हम प्रिंसिपर हां अपर द तीक है आयोप आपको समझ में आया होगा चली बढ़ते आगे दिखे अगला कुछन क्या बोल रहा है बले कि समानतर चटरबूज का आधार उसकी उचाई से दूगुणा है और इसका चेतर पल कितना 288 cm2 है तो समानतर चटरबूज का आधार क्या होगा दिखे अपको पता हो तो है उसके उचाई से दूगुनी है, उचाई मान लेते x, तो आधार क्या हो जाएगा, 2x अपका हो जाएगा, अब बोल रहा है कि इसका छेतरफल इतना है, तो चुकि हमको पता है कि समनानता चतरभूज का जो छेतरफल होता है, वो होता है आधार गुने उचाई, आधार उचाई तो आधार आधार आपका 2x इंटू उचाई आपका x, तो यह आपका छेतरफल, लेकिन छेतरफल तो आपका एक्चुली में 288 है, ठीक है, तो 2 से काट लेंगे, यह कितने मान में कड़ेगा, 144 बराबर आपका कितना आ गया, 144 तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, रूट अंडर 144, दीक है, मैं इतना कर रहा हूं, आपको करना नहीं है, तो रूट अटाएंगे तो आपको कितना आ जाएगा x का वैलो, आपका आजाएगा 12, ठीक है, एक्स अपने क्या माना था, उचाई आपसे पूचाई भी है, दीक है, आपसे क्या पूचाई यहां पे पूचाई, यहां से पूचाई, आधार बताईए, तो दीक है, एक्स का वैलो आपको कितना आ गया 12, और आधार तो आपको 2x माना था, यानि दो गुना 12, यानि आपका 12 दोगों नहीं कितना, 36, दीक है, किस ऑप्सन में, ऑप्सन नबर 3, आपका बिलकुल करेक्ट आंसर ह हो जाएगा, समझ माया, चली बढ़ते आगे, दीक है, अगले कुसिन क्या बोल रहा है, बोल रहा है, बोल रहा है कि 5 निरंतर संख्याओ का आउसत 15 है, इसमें से सबसे बड़ी संख्या क्या है, आपको बतानी है, बहुत ही आसान, निरंतर मतलब क्या, एक के बाद एक आने ठीक है, अगर आप सबको जोड़ेंगे, तो कितना आजाएगा, 1x, 2x, 3x, 4x, और यह 5x, यानि 5x, प्लस कितना आएगा, 1 प्लस 2, 1 प्लस 2, 3, 3 प्लस 3, 6, प्लस 4, 10, तो यहां पर गोए 10, यहां क्या हो गया, संख्याओ का योग हो गया, लेकिन अगर संख्याओ का योग आगे इसको जैसे आप solve करेंगे, तो देखें कितना हो जाएगा, 10, इधर आजाएगा, तो घर जाएगा, 75, तो 5x, इसकल तो आप कर रहे जाएगा, कितना, 65, ठीक है, अगर आगे आगे आप कार्टेंगे, 5 से तो कितना बार में कर देगा, यह 13 बार में, तो x का value कितना आ आगे, देखें, यहां पर क्या बोल रहे है, यहां पर बोल रहे है कि तालीका ठीक से अध्यन करे, और आकरे की वेक्षाय करके उत्तर दे, बोल कि परिक्षा के 5 अलग अलग वर्सों के 4 अलग अलग कच्छाओ दोबारा परिनाम का 30 तालीका में दरसा आया है, तो चली दे यह आपका 9 का माक्स हो गया, ठीक है, 2012 में यह 90, 2013 में 70, 2014 में 65, 2015 में 50, इस तरह से continue, सबका माक्स आपका दिया हुआ है, हड़े क्लास का हड़े वर्स में, ठीक है, अब आप से पूछ कहा रहा है, तो कोशन भी देख लीजिए, बुल रहे हैं कि वर्स 2012 से 16 में कक्छा 9 के अंक वर्स परतिसत निकालना है, तो देखे, सबसे पहले आप क्या कर लेंगे, आप निकाल लीजिए, ठीक है, और चलिए, डिर्क पोश्ट हैं, कहां पर यह आपका, क्या, यह आपका पुरा डेटा जो गीवेन है, चार्ट, तो देखे, यहां पर पहले क्या करेंगे, हम 2012 से 2016 तक का पूचा है, तो सब क क्या कर लिजिए, पहले एड कर लीजिए, तो देखे, एड कर लेंगे, तो नभे, सतर, पैसट, 是आफ, पचास और पस्ट इन एड़ियानी के, टोटल आपका हो जाएगा, यहां पर आपका हो जाएगा, यहांपर पिंसो तीस, ठीक हैंपर कितना तो यह आपका आपको समझ माया होगा चले बढ़ते आगे देखे अगला कोशन क्या है देखे अगला कोशन आपसे बोल रहा है कि स्वेता 30 घंटे में एक दीवार पेंट कर सकती है जब कि जो कोने यह अंसुल है ठीक है अंसुल 40 घंटे में इसे पेंट कर सकते है अब यह दिवे एक साथ पेंट करते हैं और कितना 14,000 रुपए का भुक्तान प्राप्त करते तो अंसुल का अंस कितना होगा देखे यह पर मैं आपको स्मार्टने दिखाना सिखाता हूँ कैसा बहुत सवेथा इस्टू यह कोन है अंसुल का एक से क्या हो जाएगा तो ऐसे लिखे 40 अनुपात 30 ठीक है अब जीचे जीरो हैं तो चार अनुपात 3 का आगया ठीक है अब इसी अनुपात में क्या होगा यह वाला पैसा बटने वाला तो दीखे 4 और 3 कितना हो गया साध आपका नि मिल रहे तो 14,000 रुपए साचा गड़िया किने वार में दो बाड में आगे गुना करेंगे तो तीन दोगनी छे यानि कि होगे आपका 6,000 रुपए मिलने वाला है किसको अंसुल को देखिए option number C आपका right answer होगा अचा एक चीज यहां पर समझा देता हूं देखिए आपको अगर नहीं समझ में आ रहा हूँ ठीक है यह वाला जो आपको नहीं समझ में आ रहा हो कैसे मैंने बोल दें कि उलट जाएगा चले मैं आपको करके दिखाता हूं एसा मैं क्यूं बोला कि जो भी डेल लग रहा है उ उसके बाद जो अंसुल एक total कम को कितने दीन? 40 दीन अब total work अगर निकालेंगे तो दोन का LCM निकालेंगे तो कितना आजाएगा? 340 का LCM कितना आजाएगा? आपका आजाएगा 120 120 के आगा आपके LCM मतलब यह होगा पर total work हो गया LCM जो होगा अपका total work अच्छा अब अगर 30 से 120 को भाग देंगे तो कितना चार बाड में यहनी 4 का efficiency हो गया Ace का जो कि स्वेता है उसी तरह से अगर अनसुल का efficiency निकालेंगे तो कितना आएगा? 3 का तो देखें, 4 और 3 का efficiency आया ना उलट गया तो इसलिए मैंने बोला 4 अनुपा 3 अपका होगा 179 दिनों में क्या करता है? 179 दिनों में एक काम पुरा कर सकते हैं Sanjay गया सोवे 15 दिनों में एक काम कर सकता है तो वही काम Somya सोवे कितने दिनों में कर सकती है ठीक है? अट बहुत आसान है सबसे पहले तरह निकालेजर टोटल करवाना कितना है? तो दिख्ये, यहाँ पर बोल रहाए कि, जो संजया है ठीक है, और प्लस, जो आपका कौन है, प्लस जो आपका सौम्या है, छो आपका सौम्या है, मैंने यहाँ स लिग दिया, तोटल, दोनों मिलके, तोटल काम को किते दिन में, 9 दिन में करती है ठीक है अच्छा अब अगर हमसे जो आपका संजिया है उसका देखे तो वह टोटल काम को कितने दिन में करती है 15 दिन में तो टोटल वर्क निकाल लीजिए टोटल वक 15 और 15 और 9 का LCM कितना हो जाएगा तो देखिए कितना होना चाहिए 45 ठीक है 45 हो जाएगा तो 9 से कितने बार में और 15 से कितने बार में 15 तिया 45 तीन बार में अब देखिए यह जो 5 का Efficiency आया किसका तो आया जो संजिया है और आपको सोम्या है दोनों का मिला के आया ठीक है और यह जो तीन तो सांफिसिंसी वह स्रिफ संध जाहा तो अगर संध कर देंगे प्लाइए पैपिसेंसी से तो आपके कितना आगे सोई सwiąर का सवफ के सवाइस यह जेएगा 5-3 चल सbor iki तो तो यह तो किस्का एफिसेंस से काम करना है ऊसको 45, एक दिन में दो काम, तो 45 काम कितने दिन में कर देगा तो बस आप 45 का क्या कर लिजा, आदा निकाल लिजे, 45 का आप दो 100 भाग देंगे ना, या 45 का आदा कितना हो जाएगा, सारे 22, देखे, option no.C, correct answer हो जाएगा, आज़ो स पर आसन को सेने X, Y, Z के बीच 4,600 रुपे की राज सी, ठीक है, किस अनुपात में 1 बट्टा 2, 2 बट्टा 3, 3 बट्टा 4, ठीक है, कितना 3 बट्टा 4 के अनुपात में वितीत की गई, तो Y का हिस्सा क्या होगा, तो सबसे पहले क्या कर लिजिए, यह जो आपका अनुपात यह इसको सिंपल अनुपात में बदल दीजिए, तो दीखे कितना है, X is to Y is to Z है आपका, तो इसका क्या हो जाएगा आपका अनुपात, दीखे यह एक बट्टा 2 है, अनुपात 2 बट्टा 3 है, यह आपका 3, ठीक है, उसके बाद 3 बट्टा 4 है, यह ना, तो दीखे कैसे बदले चार बार में 4 गुना 2, चार गुना 2 कितना हो जाएगा, 8 यह आपका अनुपात होता चलेगा, ठीक है, बंदर चल रहा अनुपात अपका, चार से काटेंगा बाड़ों को, 3 बार में 3 से काट, बुना करेंगे 3 को, 3 तीखे 9, तो आपका नया अनुपात क्या बन गया, 6 अन अनुपात में 8 बट्टा क्या करेंगे, जो लीजिए, 8 से 14 और 9 कितना हो जाएगा, 14 और 9, आपका होता है, 20 तो यहाँ पर लिख लीजिए, 30 और गुना में लगा लीजिए, लगा लीजिए क्या, जो टोटल अमांट बटना है, तो 4,600 रुपे आपको क्या करना है, बटना आपको समझ में आ रही होगी, अगला कुछन क्या पूछ रहे आपसे, अगला कुछन पूछ रहे कि सबसे बड़ी संख है, निमनी में से कौन सी है, जिससे, 140, 148 और 611 को भीवाजित करने पर, सेस्वल करंसर 2, 8 और 11 आता है, बहुत यह अच्छा कुछन है, ठीक है, बहु 248 में सेस कितना 8 और 611 में सेस कितना 11 तो हर कोई को जो सेस्वल बच्छे उतना प्या कर लिजिए, घटा लिजए, 142 घटा लिजए, 248 और 611 से घटा लिजए 11 तो दीखे, जैसे आप घटाएंगे, तो घटके कितना आ जाएगा, तो पहले तो आजाएगा 144 एक संख्या, दूसर संख्या कितना आ जाएगा, तो आजाएगा 240 है ना, 248 घटा आएगे, उसके बाद, तीसर संख्या क्या आ जाएगा 600, ठीके, अब आपको क्या करना है, आप सब का HCF निकाल लीजिए, आयोब आपको HCF निकालना आता होगा, ठीके, बहुत सार रूल है, आप जैसे आपको 24 आने वाला है, तो बिल्कुल 24 आपको यह पर राइट अंसर हो जाएगा, ठीके, अगर आपको HCF में कहीं पी confusion है, LCF में कहीं confusion है, तो बिल्कुल मैं उसका सेपरेट वीडियो पूरा अच्छे तरह समझाते हुए, HCF, LCF को करभा रखा हूँ, ठीके, बहुत से महत क आपको समझे है, 24 आपको समय है, 24 आपको समय हो जाएगा, बढ़ते आगे, अगला कोशन क्या है, दो ट्रेनों के गती के बीच का अनुपात कितना, 3 अनुपात, 4 है, यदि दूसरी ट्रेन 5 घंटे में 800 किलोमेटर के दूरी तह करती है, तो पहली ट्रेन के गती क्या होगी आपको बतानी है, बहुत यासान है, देखें, मैं सौट श्ट्रीक आपको बताता हूँ, देखें, दो ट्रेनों के गती के बीच का अनुपात कितना, 3 अनुपात, 4, ठीक है, पहले का गती अगर अनुपात में 3 है, तो दूसरी ट्रेन 5 घंटे में 800 किलोमेटर जाता है, तो कितना बाड में काड़ेगा यह, whether IRA yh, 160 किलोमेटर परदी घंटा जो जाएगा, यह दूसरे ट्रेन का, स्पििध हो जाएगा, तो स्पिड कितना हो गा, 106 किलोमेटर पर यखंट तो आनुपात में 4 is 4, दूसरे train का, लेकिन एक चुली में के तना है, 160, तो आपस में क्या होगी आपका बड़ाबर, तो आनुपात 4 बड़ाबर कितने का, बताईए, तो 4 से काट यह, कितने बाद में, 40 बाद में, तो आनुपात 1 बड़ाबर 40 का, आप से क्या पूचाए कि पहली ट्रे Nacional का फीड बताए को लॉक्त आपको समझ को अरहे होगी Ben अगले कि frightened के अगले को सन बोल रहा है सिल्दीफिंट समंझ नी跑 गोड़ा सब आपको मिलने मेरा तो देखे यहां पर क्या है 6 into 15 bracket है यह divide का साहिन है ठीक है यह आपका divide का साहिन है 2 into 3 minus 2 square plus 3 तो देखे पहले हम आपका 15 कितने बाड़ में तो 5 बाड़ में 20 में गुना है तो देखे 3 गुना 5 कितना हो गया 15 ठीक है आगे माइनस 2 square 4 और प्लस का यहां पर 3 पहले जोड़ते हम तो 15 और 3 कितना हो गया 15 और 3 आपका 18 घटारिंगे कितना 4 तो आपका आगया कितना अठार से 4 गया तो 14 ठीक है 6 पर 3 का क्या हुआ नुकसान हुआ तो मसीन का लागत मुले क्या है आपको बतानी है ठीक है तो क्या करेंगे ज्यादा इसमें कोई सेंसग्राप को लगाना नहीं है फिर से क्या करेंगे होल वैलो के कॉंसेट लगाएंगे एक ही बार भी एक जटके में आपका अनसर आने वाल है ठीक है तो दिखे 16 परतिसत का होल वैलो निकालेंगे तो कितना आजाएगा आपका आज यहां पर 94 बटा 100 इतना का नुकसान हो रहा है अब चुकि दिखे वैपारी ने कितना इतना जो कि आपका 18 800 है इसी में अगर आप इस होल वैलो को उलटके लिखेंगे अगर जाता है अब क्राइब वीडियो मिल जाएगा कि इसको उलट के लिखेंगे तो गुना में हो जाएगे रहे साू बट्ठा क dyscent अब या प्शूरानवे हो गया तो बस इसको कर लेजा आपका आंसर आ गया ने के गईधा से 0913 इसको कार देंगे 18800 को तो कितना आएगा आपका अराम साब बोल सकते यह आपका दो बड़ में कर जाएगा तो यह आपका हुए 200 तो 200 गुना 100 कितना हो जाएगा तो आपका हो जाएगा तो आपका 20,000 रुपए तो यह आपका 20,000 रुपए तो इस option में option number A आपका बिलकूर right answer हो जाएगा ठीक है आपका समझ में तो इस डंग से आपका औरली answer निकाल सकते है whole value का आपको सिखना पढ़ेगा कि को बहुत से चैप्टर में यह concept आपका direct आपका answer तक पहुचा देता है ठीक है तो I hope सबसे पहल आप उसको भी देखेंगे ठीक है चले बढ़ते आगे तो 4,000 बिक्री मुल्य वाले एक क्या डाइनिंग सेट को 8% के छूट पर बेचा जाता है और इस पर 10% लाब होता है तो डाइनिंग सेट का लागत मुल्य क्या है आपको बताना है मतला कोश्ट परइस फिर से आपको निकालना है फिर से लगाएंगा whole value answer एक जटके में आप 8% कम लेना है 8% होगय है कितना 320 बिलकुल आपको कितना हो जाएगा तो आपको अपका ऊजाएगा 320 होगा ठीक है 320 होजाएगा,ब यह 320 रुपे क्या करना है,4,000 से कम लेना है,4,000 से 320 को घटाएंगे तो आपको कितना होजाएगा 28 City और 8,0brig मतलब 3,680 रुपे लेना है यह रह जाएगा बिक्रे मुले मतलब इस पी यह रह जाएगा अब आते हैं 10 परतिसत चुकी लाब हो रहा है यानि 10 परतिसत का होल वैलू निकाल लीजे तो 10 बट्टा हम 100 लिखेंगे पहले ठीक है यह से 0 कैंसल अब चुकी लाब हो रहा है तो 10 और एक को जोर के लिखेंगे 11 बट्टा 10 हो गया यह बंद गया आपका होल वैलू लेकिन चुकी कोस्ट प्रैस निकाल रहे है आप क्या निकाल रहे है कोस्ट प्रैस निकाल रहे है को उलट के लिखेंगे तो उलट के लिखेंगे तो गुणा में हो जाएगा 10 बट्टा 11 ठ तो बस हो गया आपका अंसर जैसे आप इसको काटेंगे इसको solve कर लीजे 11 से पुरा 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 ये कटेगा तो नहीं पॉइंट में आएगा ठीक है तो जैसे कटेंगे तो आपका अंसर कितना आएगा तो आजाएगा लगबग 3 3 4 5 ठीक है 0.45 अप जैते खुछ से थारय ऋगी lotta के निदें अंगला कुछन क्या भोल रहा है कि ताली का बोल रहा है कि तालीक यह बोलत । देखे क्या बोल रहा है कि पांच अलग अलग वर्सों के चार अलग अलग कक्छाओं तवारा परिदाम का परतिसत तालिका में दर्चाया गया है यह पीछे वाले कोशन के तरही है ठीक है अपर कोशन सब्सक्राइब देख लेते हैं अच्छा यह रहा तालीगा तो आपने अल्रीड देखा था कोशन पर आता है डायरिक कोशन क्या बोल रहा है कि किस वर्स में सभी चार कक्छाओं का उसत जो परदर्शन है वह अधिक्ता म है ठीक है यह आपका option तो देखें सभी का उसत आपको निकालना निकालना है और बताना कि किस वर्स में चार कक्छाओं का उसत परदर्शन क्या है सबसे जादा है तो क्या करेंगे आप चलिए पहुश्चते पहले आपका data given है तो आपसे क्या पूछा है आपसे पूछा है कि कीस वर्स सभी चार कक्छाओं का उसत परदर्शन सबसे अधिक्ता में तो आपको क्या करना है यह रहा 2012 में देख लेते हैं कि class 9, 10, 11, 12 को मिला के उसत जो आपका दो तीन और चार चारी डिजिट मतलब चार कला से भाग लगा देंगे चार से जो भी आएगा वह आपका आएगा average ठीक है इस तरह सब क्या करेंगे सबका average निकालेंगे 2013 काभी 14 काभी 15 काभी और 16 काभी जिसका average ज्यादा आएगा वह आपका right answer हो जाएगा ठीक है तो आप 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 खुछ से बता सकते इसका answer ठीक है average निकालेंगे निकालेंगे जिसका सबसे ज्यादा आएगा देख लीजिए किस साल में सबसे ज्यादा आ रहा है कोई आपका right answer हो जाएगा आपको समझ माया आप कुछ से कर सकते हैं चली बढ़ते आगे देखे अगले question यहाँ पर क्या बोल रहा है देखे फिर भी average अगर आपको समझ भी आए ना तो आपको समझ भी तोटल concept के साथ मैंने समझा रख रहा है वहां से देखके आप इसका answer आसाई से दे सकते हैं चली इस question को देखते है 67 number question का कैसे solve करेंगे इसको तो दीखे बोलें कि 36 और 121 के बीच के मद्दे समान पाते है निमनी में से अच्छा निमनी में से किसके ब्राबर है आपको पताने तो मद्दे समान पाते हैं निकालने का trick क्या तो root under AB तो आप कर लीज़े root under कितना 36 गुना एक इक गुना इगारा 66 66 देखें किस option में option number C आपका बिल्कुल right answer बढ़ते आगे देखें यहां पर देखें अगला कुछन यहां पर क्या बोल रहा है कि एक किरके टीम में इगारा खिलारियों को औस आयू कितना बाइस वर्स जब टीम के कोच की आयू इसमें सम्भीत की जात और आयू अब को निकालना है सबसे पहले तो इगारा से क्लारी का total आयू क्या होगा यह तो आपका ऑसत भीया हुआ है तो आप क्या करेंगे 111 गुना बाइस कर लेंगे अब total number में अगर आउसत से गुना करते हैं तो आपका total sum of numbers आपको मिल जाता है तो यहां पर आयू है आपको आयू मिलेगी तो कितना आजागा यहाँ पर तो 11 से गुना करना बहुत आसान यहाँ पर दो यहाँ पर दो दो जोड़ लिजे चार मतलब कितना आगया 242 वर्स आपको हो गया अब आते हैं चुकि एक जन क्या हो गया देखे अब इसमें जो आपका 11 खिलाडी था उसम लिजे तो देखे बारती आई 36 का छे बचात कितना पका तीन बारती चोविस और तीन कितना 276 ठीक है जब इसमें कोच भी सामिल हुआ तो यह टोटल आपका एज आ गया 13 परसंट का तो आपको क्या करना इस से इसको घटा लिजे जो भी आएगा आपका वह क्या होगा कोच उसकी आयू हो जाएगे तो देखे 222 से 276 गटाएगे तो कितना हो जाएगा तो हो जाएगा आपका फोर और यहांपा होगा थिरी 34 34 साल का देखे किसी option में बी नमर आपका बिल्कुल यहां पर राइट अंसर होगा चलिए आगे देखिए देखे क्या बोल रहा है कि एक ब असे निगाल सकते हां चुकि पचीस प्रतिसाद पास भा तो फेल कितना हुआ फेल आपका 25 पर सेंट लेकिन ACT चुली में फेल कितना हब छेसो पचीज तो यह भी आपका छेसों पचीस जो है है वो फेयल है और ये भी तापका 25% फेयल है यानि दोनों आपस में बरावर 25% बरावर कितना 625 का आपको निकालना क्या है क्या है तो मैंने आपको बता है कि परतीस हाथ में कोई भी चीज जो हता है अपने आपने पर परेसंट होता है तो छाटर भी होंगे 100% तो 100% बड़ाबर क्या होंगे पता नहीं है ना क्रोस मुल्टिप्लाई की जापका आंसर आ गया यानि कितना आ गया 625 00 by 25 25 काटेंगे किते बार में 25 बार में 625 और यह जो 20 लगा लिजिए यानि 2500 टोटल स्टुडेंट यह अब बी नमबर आपका बिल्कुल यहां पर कम हो जाती है तो इसके चेतफर में कितने पर्दिशत की कमी होगी बहुत शॉर्ट इस ट्रिक से मैंने आपके सिखाया है ठीक है टोटल जो आपका मैंसुरेशन का चैप्रेट की मैंसुरेशन का कोशन आपका बनता है दो कोशन तो पकाए इससी पूछता ही है मिनिमर दो अब दक इस सिफ्ट में कितना आपका दो कोशन हो चुका है ठीक है इसे में पूछा जा चुका है तो मैंने बता है कि दो का थो कट करके चले आपका 2 कोशन बने गए तो यह जलू हो जाता है कि आप थे अच्छे भंग से पूरा चौंसेट को और अच्छी को सीखने का सही तरीका सीखे ठीक है इसका लिंक मैं दे दूंगा मैं टोटल दम बेसिक कॉंसेप से करवा रख है ठीक है तो उसको सब पहले दिखे और चली इसके भी आंसर आप खुदी देने का खुशिस कीजिए लेकिन ट्रिक के साथ ठीक है नौर्ट में तो कोई भी सॉल्ब कर लेगा इ प्रिक्षा पांच अलग अलग वर्स में चार अलग अलग कच्छा दॉडर परींदाम का 30 तालिका में दर्शाएगा देखिते हैं बिल्कुल यह वही तालिका आ पूछ क्या रहा है देखे पूच्छ रहे कि सभी 5 वर्स में किस कट्छा का ओसथ पड़त पर देख दिखे तो देखिए यहां पर थोड़ा सा आप स्मार्ट ने दिखाएंगा आप कहांसर फट्छा आ जाए चुकि आपने पीछे वाले को सब्सक्राइब निकाला तो उसी से आप हेल्प लेगे फटाक से इस कहांसर आप बता सकते कि कौन सा जो कच्छा है वह सबसे अच्छा पर्दर सब्सक्राइब किया है तो आज अब कुछ से कर लेंगे चले बढ़ते अगली कुछन के तरफ कि क्या बोल रहा है कि एक निश्चित राशी का साधान ब्याज कूल राशी का कितना सोलर वट्ट पचीस है यदि यदि क्या बोला है कि दर परतिशत और समय दोनों समान हो तो ब्याज दर क्या होगी ठीक है काफी श्ट्रेंट में देखा कि यह वाला जो कोशन था ठीक हो मार्फ पर रिव्यू करके छोड़ रखे थे दिखा तो आपको कैसे दिखें निश्ची धन राशी पर साधान ब्याज कूल राशी का कितना सोलर बट्ट पचीस है आप बोल सकत है कि 25 रुपे है तो इसने ब्याज मिल रहर हैatre तो अपको परिसिकितना हो गया आपको बोल सकते है पिस किड्रेंट कितना हो गया आपका movast तो principal scale to हमको पता है P scale to, चोड़ी, P नहीं, ठीक है, आपका साधन ब्याज ब्राबर क्या होता है, तो SI is scale to क्या होता है, SI is scale to होता है P into R into T by 100, तो देखे, आपका SI कितना है, SI तो आपका है कितना 16, तो यहाप लिख लिखे 16, ब्राबर, P कितना है, अब देखे, यह 25 से 100 कितने बार में, चार बार में कट गया, अब देखे, चार से गुना करेंगे, क्रूस मल्टिपलाइ करेंगे, चार गुना 16, यानि कितना हो गया, 16 चोग, कितना हो गया आपका, मैं चलिए यहापर लिख देता हूँ, 64, और इधर क्या हो गया, R², ठीक है, तो यानि, अगर सिर्फ R पूछे, तो स्क्वाइड इधर आके, क्या हो, रूट में बदल जाएगा, यानि, रूट हट आएगे, तो आर इसकल तो कितना आजाएगा, तो आपका आजाएगा, कितना एट, ठीक है, कितना आजाएगा आपका, एट, तो दीखे, किस ओप्सन में है, तो ओप्सन नमबर ए, आपका बिल्कुल correct answer यापर हो जाएगा, I hope आपको समझ माए, ठीक है, तो आसाएगे से इस डंग के question को भी item किया जा सकते है, ठीक है, चली बढ़ते हागे, देखे, अगला question क्या बोल रहे है आपको, देखे, कोसन बोल रहे है, एक किर्किट स्रिंखला में, एक बल्ले बास द्वारा बनाएगा है, रन, 12, 25, ठीक है, 28, sorry, 38, 56, 64, और 86 है, तो मत देखा है, क्या होगा, और लिए answer करेंगे, चली बताईए आप, चली आप बताई इस question का answer क्या होगा, ठीक है, देखे, total basic concept मैंने करवा रखा है, आप उसको देखिए, ठीक है, इस question का answer आप खुद से देंगे, ठीक है, जो भी question का answer आप खुद से देंगे, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होता रहेगा, ऐसा तो जो भी नहीं, यह question आपका exam में आएगा, लेकिन में इस से related, इस question का answer आप सब पूछा जाएगा, चली खुद से answer बताई इसका, देखे, अगलो question क्या बोल रहा है, यहां पर, बहुत ही अच्छा question आप से क्या पूछा है, कि दो तिर्भूजो के छेतरफल का अनुपाद 2, अनुपाद 3 है, और उसके उचाई का अनुपाद 3, अनुपाद 2 है, तो इसके आधार का अनुपाद क्या होगा, आपको बताना है, बहुत यासान है, कि 25 out of 25 कैसे लाते हैं, इस question को कैसे attempt करेंगे, तो बहुत है, दो तिर्भूजो का छेतरफल का अनुपाद 2, अनुपाद 3 है, छेतरफल अपको दिया होगा है, तो उसके उचाई का अनुपाद 3, अनुपाद 2 है, तो उसके अधार का अनुपाद क्या होगा, तो हरे तिर्भूजो का अनुपाद 3 है, तो दिके तिर्भूजो का छेतरफल क्या हो जाता है, 1 by 2 into आधार गुने उचाई, तो आधार देखें, यहां पर क्या है, अनुपाद 3 है, तो पहले का अनुपाद में कितना 3, तो मान लेते कि 3x जो है आपका आधार है, ठीक है, अब उचाई तो आपका क्या है, sorry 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 यहां पर दिके आधार तो आपका गीवन है नहीं, आधार ही तो आपका निकालना है, ठीक है उचाई आपका गीवन है, ठीक है और आधार कितना है, चले मान लेते हैं वह जो आपका आधार है, ठीक है अधार को कुछ यहां पर कुछ और मान लेते हैं चले मान लेते हैं यहां पर B, तो यहां पर आजाएगा 6 by कितना 4 ठीक है आपकर कितना आ जाएगा 6 by यानिक 3 यहां पर आ जाएगा तो देखे पहले का बेस कितना आगा पहला तरफ का बेस फोर बाइ त्री आगया इसी तरह से आप दूसरे तिरे पर बेस निकल सकते हैं तो कैसे आजाएगा दिखे यहां पर आपका 1 by 2 हो जाएगा into आपका आधार कितना हो गया आधार तो आपको निकालना ये तो चले आधार मालेदे B और उचाई कितना है तो उचाई आपका देखे अनुफाथ में कितना 2 है तो मालेदे 2x तो ये तो बन गरे आपका 6 तरफल तो 6 तरफल बड़ाबर तो आपका दिखें अनुपार्थ में 3 है तो चलिए मान लेते हैं 6 तरफल 3 x है अब इसको सुल्प कोरें तो x और x कैंसल ठीक है तो यहां पर क्या हो जाएगा फोर भी इसकल्ट हो गया 3 यहां फिर फीर से यहां पर थासे मिश्टेक हो रहा है ठीक है टू इंटू बी आपका हो गया 2B ठीक है इसकल्टू 2 इंटू क्रूस मिल्टिप्लाइगा 3 के साथ तो कितना हो गया 6 तो यह पर बीस कल्टू कितना हो जाएगा 6 by 2 ठीक है दो से काटेंगे तो कितना आ जाएगा 2 त्याई 6 मतलब इदर कितना है 3 3 by 1 आप बोल सकते है तो देखें तो दोनों का बेस यह पहले तिर्वूज का और यह दूसरे तिर्वूज का बेस तो सिटना का 4 by 3 ठीक है अनुपात कितना हो ए प्रेजिया कि इसको शॉल्प कर लीजे नियुकुल पर बिलकुल यहां पर और एप क्रेक्ट अंसर होने वाली है ठीक है चले बढ़त सब भळा देखें कि अब बोले कि 26-62-5 का 18-4 प्लस 5-7 क्या होगा तो पहले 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 अब क्या करते हम लोग आपका बोर्ड मास से ठीक है जो ब्रेकट का तो 18-14 गट्डेकर तो कितना हो जाएगा तो पांच गुना चार कितना होगा बीस यानि को कि 62-20 ठीक है प्लस यहां प्लस प्लस ठीक है अब देके पांच गुना साथ कितना हो जाएगा 35 एक यह पर में कर लिए यह पर आपका 35 अब देके 35 और 22 जोड़ेंगे तो कितना होगा संतानबे माइनिस घट आएंगे तो कितना हो गया सततर किस अप्शन में बी नमर अप्शन का बिल्बर करेक्ट आशर हो जाएगा तो इस डंग से अपने क्या कर सकते हैं आप कोशन को थोड़ी से स्मार्टनेश दिखा कि आप कोशन को आसान ही से सॉल्ट करेंग और 25 आप ला तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में जाबे मैं और आपका जूफट का को आप लेगर उसको बीमें कैसा आपको आसान से को सोल्ट कर सकते हो और 25 अप्वाइब ला सकते हैं अर तो जो भी का पॉक्षण है उसके बाद जो भी अपका साइंस का पॉर्सन अपको मिल जाएग तो हर एक जो भी वीडियो में अप्लोड कर रहे है उसको देखे ताकि आपका जो त्यारी और भी ज्यादा मजबूत हो पाए और इस साल जो है आपका लास्ट यारान चाहिए इस साल आपका निकलना चाहिए तो चले मिलते अगले सेशन में तब लिए ठेंक्यों परते रहे ह अगरा है